दोस्तों सभी भूट इवनिंग और आप इस लाइब में बहुत बहुत स्वागत है जैसे मैंने बोला था कि साड़े पांच के आसपस मैं लाइआ हूँगा लेकिन कुछ कारणों की वज़े से मैं थोड़ा सा बीजी था और अब मैं आप से बात करने को प्यार हूँ और आपके सवाल आपके रिक्वेस्ट और खासकर कल प्रेलिम्स के लिए आपको क्या दिहान रखना दो चार बाते उसको मैं आपको बतानी कोशिश करूँगा पहले तुम आप सब का फिर से एक बार शुक्रिया और आभार विक्त करना चाहता हूँ कि आप सब लोगों ने मुझे शुब कामनाई भेजी बदाईया भेजी कोशिलेशन भेजा उसके लिए बहुत बहुत दिन्नवाद सब्कूद जल्दी से जुड़ जाईये भाई जैसे 500 के आसपास लोग होंगे हम लोग बात चुरू करें पास से दस मिनट में आपके बीच में लाईयू रहूंगा फिर हम लोग बात बात चुरू देखिए भाई इस पे जो कुछ ऐसा मजिक तत्तों जुड़ेव हैं वो करपिया भार निकल जाए और लाईयू का माहोल ना भी गाड़े हमा गणी जी बहुत बहुत दोस्तों कर प्रिलिम्स एक्जाम है तो सबसे पहले तो आप सब लोग को बहुत बहुत शुक कामना है कि आपका जो सपना है जीवन का वो बुरा हो और आप सब लोग इस एक्जाम में बहुत अच्छा करें आपने जो भी सोचा है वो बुरा हो जितना जिस प्रकार से आप उसकी सफलता आपके सामने हो सीसेट को लिक्कत है भई आप तो जो है जिसके जितना आपने पढ़ लिया है बस उसको फोलो करना है उन्ची जो को अच्छे से करना है एक दिन में को तहरी नहीं होती भई दो चार चीजे हैं जो आपको बताना चाहता हूं कि आपको क्या क्या द्यान रखना चाहिए वो मैं आपके साथ दिस्कॉस करेंगा जोस्ति नेहा जी बहुत बहुत धन्यवाद चलो भई लगवक साड़े चार सो का सबस लोग जोड़ चुके हैं जैसे ही पांच सो लोग जुड़ेंगे हम लोग अपनी बास शुरू करेंगे कल फिल लेमस है भाई बहुत बहुत सुब कामना है सबको थैंक्यू प्रसंद्ना चलो भई का भी लोग को मेरे पास रिक्वेस्ट में आचके जुड़ने की बहुत बहुत दिन्यवाद भई आप सब का चलो अब बात करेंगे कि केल के लिए क्या ध्यान रखना आप सबको जो जो अग्जाम देने जा रहा है उनको किन चीजों पर फोकस करना है सबसे पहले तो मैं अभी की बात बताता हूँ के भी शलगोक शाम हो चुकी है आप लोग पढ़ना बिल्कुल बंद कर दीजिये और जितना भी आज तक पढ़ा है उसको एक बर दिमाग में अंदर घुमाने की कोशिश कीजिये भी कलेक्ट करने की कोशिश कीजिये कि मैंने पढ़ा है अच्छा पढ़ा है मेरे साथ अच्छा होगा और दूसरी बात है वो यह है कि आपको अच्छा खाना खाना है healthy खाना है oily नहीं खाना है ऐसा नहीं खाना कि आपको पेट खराब हो जाए healthy खाना खाना है और एक अच्छी नींद लेनी है क्योंकि दोस्तों exam सुबह सुबह ही होती है उस वक्त अगर आपका स्वास्ता ठीक नहीं है अगर आपको नीज आ रही है तो दोस्तों आपको exam खराब हो सकती है इसलिए आपको रामस अच्छी नीज लेनी है positive रहना है positive सोचना है केवल और कल जब एक्जाम में जाओ तो भी जी एक विक्ति को दोस्त को या किसी पेरेंट्स को साथ में लेकर जाना आप जिससे आपको एक कॉन्पिडेंस मिलेगा कि मेरे साथ कोई है और आपको बिल्कुल अपने शांत दिमाग से एक एक कोईशन को अच्छे से पढ़ कर बिना किसी सिली मिस्टेक के आपको जवाब देना है और कोशिश करना है कि पेपर को अच्छे से मैनेज किया जाए दो से तीन बार पेपर को देखा जाए जो सवाल जल्दी जल्दी हो रहे हैं शुरुआत में उनको कर लिया जाए और उसके बाद में जो सवाल अटक रहे हैं उनको लस्ट में किया जाए पेपर ऐसा होता है कि हम सत्रसी सवाल तक पोस्ते पोस्ते हैं हमारा टाइम हो जाता है हम बीस के सवाल देखी नहीं पाते है पेपर ऐसा होता है कि लस्ट में सवाल असान होते है शुरुआत में मुश्किल होते हैं दोस्तो तो इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए दोस्तो कि एक बार पेपर को शुरुआत से लाश्ट तक पूरा किया जाए और फिल्स के बाद में दूसरे राउंड में जो सवाल आपके डाउट फूल है जो जिन सवालों में आप अटक रहे हो उन सवालों को दूसरे राउंड में लाश्ट में जो सबसे ज़्यादा डाउट में है उनको और ओमार सिट का आपको ध्यान रखना है कि पहले राउंड क बहुत ध्यान से बढ़ा जाए, पेपर को अच्छे से टेम्ट किया जाए, और बिलकुल confidence के साथ रहना है, सबसे बात है confidence की, अगर आप confidence में हो, तो आपके 50% जो सवाल है, वो वैसे ही ठीक हो जाएगी, जो आप कई बार ऐसा लगाते हो, तो गेस करते हो कि B होगा, C होगा, अगर आप confidence से उसको टिक लगा रहे हो, तो वो अपने आप ही ठीक हो जाएगा, दोस्तों, आपका सही पे ही जाएगा, चलो दोस्तों, आप सब लोग को यही बताने के लिए लाइवा है था, कि आप सब लोग को बहुत अच्छे से काम रहना है, कूल रहना है, confident रहना है, और अच्छे से एक्जाम देना है, बाकि जो भी होगा देखा जाएगा, चलो दोस्तों, मैं अब आप से विदा लेना चाहूंगा, आपको बहुत-बहुत सुब काम नहीं कल के लिए, और आप सब लोग अपना बैस्ट दीजिए, आपने जितना पढ़ाई किया है, उसको रिलेक्ट रिकलेक्ट करके, शान्स दिमाग से, कॉन्फिटेंस से बेपर के लिए, सुर्ण दोस्तों, बहुत-बहुत देने वाद आप सब का,